हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
क्या आप टेलीग्राम का इस्तेमाल करते हैं? और यदि हाँ तो आपको कुछ चिंतित हो जाने की ज़रूरत है। कारण इसका ये है कि भारत में टेलीग्राम को लेकर के कुछ जांच प्रक्रियाएं शुरू की गई हैं और ऐसी संभावना जताई जा रही है कि यदि जांच प्रक्रिया में टेलीग्राम गैरकानूनी कृत्य करता हुआ पाया जाता है, जो आरोप इसके अगेंस्ट में लगाए जा रहे हैं आरोप सिद्ध हो जाते हैं, तो फिर टेलीग्राम को भारत में प्रतिबंधित किया जा सकता है, इस पर बैन लगाया जा सकता है। आखिर ये आरोप क्या लगाए जा रहे हैं, टेलीग्राम के द्वारा इस आरोप को लेकर के अपने स्तर पर क्या पक्ष रखा जा रहा है, और साथ ही फ्रांस में जो टेलीग्राम के मुखिया हैं पावेल दुरोव, इनको क्यों अरेस्ट किया गया है, आज की चर्चा में हम लोग इसी पहलू को थोड़ा विस्तार से समझेंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैंने दो महत्वपूर्ण खबरें मेंशन की हुई हैं, जहां पहली खबर में ये इंडिकेट किया गया है कि फ्रांस में सीईओ जो टेलीग्राम के हैं पावेल दुरोव, इनको एक आरोप के आधार पर गिरफ्तार किया गया है। आरोप ये लगाया गया है कि आपने मॉडरेशन पॉलिसी का उल्लंघन किया है और इस लिहाज से हम आपको गिरफ्तार करते हैं। और यहाँ तक कहा जा रहा है कि यदि इनके ऊपर लगाया गया आरोप सही होता है तो इनको 20 साल तक की सज़ा सुनाई जा सकती है। वहीं दूसरी तरफ भारत में भी टेलीग्राम को लेकर के कुछ कानूनी गतिविधियां शुरू हो चुकी हैं और ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि टेलीग्राम के माध्यम से जो फिरौती जैसी गतिविधियां हैं या फिर जुआखोरी जैसी गतिविधियां, इसको अंजाम दिया जा रहा है। हम सभी जानते हैं और इनफैक्ट हम में से कई सारे ऐसे लोग हैं जो कि टेलीग्राम का लंबे समय से इस्तेमाल कर रहे हैं। एक मैसेजिंग ऐप के तौर पर हम लोग इसको बखूबी इस्तेमाल करते रहते हैं, लेकिन अब जबकि इस तरीके से आरोप लगाए जा रहे हैं तो ये अपने आप में एक संगीन मामला बन जाता है। आज की चर्चा में हम लोग इसको और थोड़ा विस्तार से समझेंगे और जानेंगे। यहाँ पर सामने आप जिस व्यक्ति को देख रहे हैं ये और कोई नहीं बल्कि टेलीग्राम का सीईओ पावेल दुरोव है और इसी के अगेंस्ट में ये सब आरोप यहाँ पर निकल करके सामने आ रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि यदि आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आईएएस 2025 का आपका लक्ष्य है, तो आपका स्वागत है इस बहुत ही महत्वपूर्ण बैच में। इसकी शुरुआत हो रही है 31 अगस्त से शाम में 6 बजे से। दोस्तों, यह कोर्स आपके लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें आपको जीएस की संपूर्ण पाठ्यक्रम को बहुत ही सिलसिलेवार तरीके से पढ़ाया जा रहा है। साथ ही आपको दो महत्वपूर्ण सुविधाएं मिल रही हैं, जहां पहली सुविधा के तहत यदि आप आईएएस प्री 2025 को क्वालिफाई करते हैं तो आपकी संपूर्ण फी वापस कर दी जाएगी, रिफंड कर दी जाएगी। वहीं दूसरी तरफ इस कोर्स में साप्ताहिक टेस्ट की सुविधा दी गई है और यदि आप किसी भी टेस्ट में रैंक वन लाते हैं, टॉप मोस्ट पोजीशन लाते हैं, तो आपको ग्यारह हज़ार रुपये की राशि उस टेस्ट के हिसाब से दी जाएगी। और यदि आप में से कोई ऐसा कैंडिडेट है जो कि हर टेस्ट में रैंक वन लाता है, तब तो फिर उसको हर टेस्ट में ग्यारह हज़ार रुपये की राशि मिल सकती है। लेकिन शर्त क्या है? शर्त यही है कि आप उस पार्टिकुलर टेस्ट में, साप्ताहिक टेस्ट में रैंक वन लाएं। ठीक है, तो ये जो महत्वपूर्ण सुविधाएं हैं आपको इस कोर्स के अंतर्गत मुहैया करवाई जा रही हैं। ग्रेट लर्निंग डेज का खास मौका है वर्तमान में और 31 अगस्त तक आप इस मौके का इस्तेमाल कर सकते हैं। दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए मात्र तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आप इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। तो देरी किस बात की, जल्द से जल्द इस जीएस के पाठ्यक्रम को ज्वाइन कीजिए और अपनी सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी को और बेहतर रूप दीजिए। आगे हम लोग बढ़ते हैं, टॉपिक पर फिर से आते हैं। मैंने अभी आपको बताया कि पावेल डुरोव की गिरफ्तारी कर ली गई है। क्यों गिरफ्तार किए गए हैं साहब? तो मॉडरेशन नीति का इन्होंने उल्लंघन किया है। मॉडरेशन नीति का उल्लंघन करने का मतलब यह हुआ कि आरोप यह लगाया गया है कि आपने आपराधिक गतिविधियों की रोकथाम के लिए कोई भी उचित उपाय नहीं किया, कुछ भी आपने नहीं किया और इसलिए आपको हम अरेस्ट करते हैं। और मैंने आपको बता भी दिया कि 20 साल तक की सज़ा की कार्रवाई इनके अगेंस्ट में की जा सकती है। दोस्तों, इस संदर्भ में रूस के द्वारा हस्तक्षेप किया गया है। रूस ने कहा है कि पावेल दुरोव को काउंसलर एक्सेस की सुविधा मिलनी चाहिए, इनके साथ राजनीतिक कैदी की तरह ट्रीट किया जाना चाहिए। अब आपके मन में ये बात आ सकती है कि सर रूस इसमें क्यों हस्तक्षेप कर रहा है, उनको फ्रांस में यदि गिरफ्तार किया गया है तो। दरअसल जो बेसिक यहाँ पर बात है वो ये कि ये रूसी मूल के ही व्यक्ति हैं और रूस में ही इन्होंने फेसबुक की तर्ज पर एक महत्वपूर्ण ऐप की शुरुआत की थी जिसका नाम था कौनता कते। और इस कौनता कते की शुरुआत करने के बाद इन्होंने लंबे समय तक इसमें काम किया, बाद में इसको बंद किया गया और then फिर ये चले गए फ्रांस। फ्रांस में जाकर करके इन्होंने नागरिकता प्राप्त की और इन्होंने लगातार टेलीग्राम को और अधिक एक्सप्लोर किया और अधिक इसको विकसित किया और आज की डेट में दुनिया भर में टेलीग्राम के जो उपभोक्ता हैं वो बहुत बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर इन बातों को ध्यान में रखने की आवश्यकता है। अब जो एक सवाल उठता है कि आखिर भारत में क्या टेलीग्राम बंद हो जाएगा, इसके पीछे की जो गतिविधियां हैं वो क्या कुछ कहती हैं। दोस्तों, वर्तमान में मैंने आपको ये बताया भी है कि जांच प्रक्रिया चल रही है और ये जांच प्रक्रिया गृह मंत्रालय और जो इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय है उनके अधीन में जो एक महत्वपूर्ण संस्था है आई फोर इसका नाम आपने सुना होगा। आई फोर सी का पूरा नाम होता है Indian cyber crime coordination centre और इस सेंटर के द्वारा जांच प्रक्रिया शुरू की गई है। इसके अगेंस्ट में जो आरोप तय किए गए हैं, जहां एक तरफ गैम्बलिंग, वहीं दूसरी तरफ ड्रग तस्करी, धन शोधन यानी मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप लगाए गए हैं और साथ ही फिरौती वसूलने के भी आरोप लगाए गए हैं इसके अगेंस्ट में। यहां पर दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो टेलीग्राम है वो भारत की आईटी नियम के अधीन ही काम कर सकता है और आईटी नियम के अधीन इन्हें अपने पास में नोडल अधिकारी रखने की आवश्यकता होती है, इनको चीफ कंप्लायंस अधिकारी रखने की आवश्यकता होती है और मासिक स्तर पर इनको रिपोर्ट भी सबमिट करने की ज़रूरत होती है। ये सभी जो प्रावधान है इनको फॉलो करना होता है। यदि कहीं भी कोई भी चूक नज़र आई तो फिर कार्रवाई की जा सकती है। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि इस पूरे मामले के मद्देनज़र जो एक दूसरा धरा है, जो एक दूसरा पक्ष है, वो क्या अपना विचार रखता है। यहाँ पर जो एलन मस्क साहब हैं वो भी पावेल डुरोव के पक्ष में आ चुके हैं और उनका ये कहना है कि इस तरीके से किसी व्यक्ति के अगेंस्ट में कार्रवाई करना फ्री स्पीच का उल्लंघन है, जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है इसका उल्लंघन है और उसकी निजता का उल्लंघन है, ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। और यदि आज ऐसा होगा तो कल ट्विटर के साथ भी ऐसा हो सकता है, चूँकि एलन मस्क ट्विटर के सर्वेसर्वा हैं, आप सभी जानते होंगे। तो इस तरीके से भी कुछ गतिविधियां चल रही हैं। और वही जो तीसरी बात है इस पूरे मामले में वो ये है कि टेलीग्राम ने अपने स्तर पर जो सफाई दी है इसमें सीधे-सीधे कहा है कि देखिए साहब, हम केवल एक इंटरमीडिएरी की भूमिका निभाते हैं, हम केवल एक मध्यस्थ के तौर पर काम करते हैं। यदि हमारे प्लेटफॉर्म के जरिए कोई भी ऐसा गतिविधि होती है तो उसमें हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे हो सकती है? We are just a platform, हम लोग एक केवल प्लेटफॉर्म मुहैया करवाते हैं और जो उपभोक्ता हैं, जो भी इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उन, उनकी होनी चाहिए कि वो इस प्लेटफॉर्म पर कौन सा कंटेंट दे रहे हैं, कौन सा कंटेंट नहीं दे रहे हैं, इसका किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी होनी चाहिए। अब ये आगे देखने वाली बात होगी कि ये टेलीग्राम का जो तर्क है ये किस सीमा तक सही होता है, है ना, क्योंकि इसके विपक्ष में तर्क ये भी दिया जा सकता है कि भाई आपका प्लेटफॉर्म तो है लेकिन आपको तो जिम्मेदारी भी निर्वहन करना पड़ेगा ना। ऐसा तो है नहीं कि आप केवल अपना प्लेटफॉर्म दे करके और सो गए। आपको ये चेक करते रहना चाहिए कि प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल सही तरीके से किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, ये भी तर्क दिया जा सकता है। तो ये जो पक्ष और विपक्ष जैसी वस्तु स्थितियाँ हैं ये तो आगे आने वाले समय से ही और स्पष्ट हो पाएंगी। वर्तमान में जो स्थिति है वो मैंने आपको यहाँ पर इंडिकेट कर दिया है। अब ये हम लोग देखेंगे कि भारत सरकार के द्वारा इस पूरे मामले में क्या अंतिम निर्णय लिया जाता है। इस बीच मैं आपको फिर से बता दूं कि यदि आप StudyIQ IAS के P2I बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आपका स्वागत है इस बैच के अंतर्गत दिलीप लाइव कोड का इस्तेमाल करते हुए मात्र तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में 31 अगस्त से शाम में 6 बजे से शुरू होने वाले इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी जीएस की तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। मिलते हैं फिर, अपना ख्याल रखिए, ऑल द बेस्ट.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.